श्री मुख से आपको बहुत कुछ सुनने और जानने का उसर भी प्राप्त हुआ है वाईो बेनो हम सब जानते हैं समाज के मार्ग दर्शन के लिए जब भी आउ सकता पड़ी यह समाज समरस समाज के रूप में बिना भेदभाव के उत्तर से दक्षिन, पूरब से पस्विम एक भाव और भंगिमा के साथ कारे करता रहा है अतीद के किसी काल खंड से लेकर के आदार्ट से कभी पीछे नहीं अटे और अपने हर कारे को पैणाम के साथ जोडते वे समाज को एक नई तिसा में अग्रसर करने का कारे किया है आज पावन पर वह है जब हमें मारसी बालमी की जीकी इस पावन जैन्ती के कारे करम के साथ अपने अनुसूतित समाज से जुड़ेवे बंदों के साथ इस महा पंचायट के माध्यम से संबाद करने का उसर प्राप्त हो रहा है आज एक और मारसी बालमी की पावन जैन्ती और दूसरी और आज हर देव मंदिर में अखंड रामेड का पाठ भी हो रहा है मारसी बालमी की जैन्ती के उसर पर और सरकार स्विम इसमें भागिदार बन रही है याद करिए क्या पहले मारसी बालमी की जैन्ती के उसर पर रामेड का पाठ हो पाता था क्या पिसली सरकार घबराती थी क्योंकि उन्हें मारसी बालमी की के में भगवान बेदाब्यास में बावासाब भीमराम बेटकर में संतर अवीदास में उनको यह लगता था कि अगर हम इने मेमा मंडित करेंगे तो कई उनका वोड बैंक न किसक जाए और इसके भैसे इन महापुरुसों की जैन्ती ही नहीं मनाते थे उनके नाम पर कोई कारिक्रम नहीं होने देते थे इन महापुरुसों के नाम पर जो पहले से बनेवे स्मारक थे भवन थे उनको हटाने का कारे पिसली सरकारें करती थे लेकिन आज सरकार ने इस बात को तैक्याए डवलिंजन की सरकार है प्रदान मंत्री मोधी जी के नित्रुत्तों में उनकी लीडर्शिप में आज एक तरह बावासाब भीमरा अंबेट कर थे जुड़ेवे पंच तीर्थों के विकास का कारे क्रम प्रभावी धन से आगे बढ़ाने का कारे हो रहा है तो दूसरी और मौरसी बालमी की के प्रति पूरी सरदा और सम्मान का भाव ब्यक्त करते वे उनके पावान जहनती के उसर पार हर देव मंदिरों में अखंड रामेंड के पार्ट के साथ सरकार कारे करकार करम को आगे बढ़ा रही है बाईो बेनो बगवार राम के चर्टर को दुनिया के सामने लहने का स्रे अगर किसी एक तिर्काल दर सिरिसी को जाता है तो मौरसी बालमी की को जाता है याद करिए मौरसी बालमी की उन्होंने जो रामेंड लिखा वही रामेंड के अलग-अलग संस्कनन के रूप में अलग-अलग काल खंडों में फिर सामने आई और आज इसी का पेड़ाम है अयोध्या में बगवान सीर राम के भव्य मंदिर के निर्मान का मार्ग भी प्रसस्तों हो रहा है वायो मेनों कौन ऐसा भारतिय होगा हम बैटकरके योगदान के प्रथिकृतग्यتा घ्याफित नकर सकता हो हर भारतिये को करना चाहिए हYourव करता है और उनके प्रथिकृतग्यता घ्याफित करते में अपनी सामाचिक और राश्तियक ता को मुझबूती प्रणं करने का कारेजिंग अभी करता है पिशली सरकारें आपको समाज को जाती के नाम पर बांड़ती थी छेक्र के आधार पर बांड़ती थी भासाई आधार पर समाज इकताने पाने को छिन्ड भिन्ड करने का कारे करती थी लेकिन डवलिंजन की भारतिय जन्ता पार्टी की सरकाराज प्रधान मंतरी मोधी जी के नित्रतों में सबका साथ और सबके विकास के अपने मंतर के साथ सासन की योजनाओं को प्रभावी डंग से हर तब के को देने का कारे कर रही है तो विकास की योजनाओं को भी बिना भेद्भाव के समाज के प्रफेक तब्के को देने का कारे कर रही है उत्तर प्रदेश में केंद्र और राज्य सासन के अस्तर पर पिछले छैवर्श के अंदर जहां पौने तीन करोड गरीबों के सोचाले बने वहीं 55 लाग गरीबों के लिए एक एक आवास देने का कारे भी हुआ है एक करोड़ चौवन लाग से दिख परिवारों को वह योबैनों एक करोड़ चौवन लाग परिवारों को फिरी में बिजली के कनेक्शन मिले तो एक करोड़ पिछत्तर लाग परिवारों को फिरी में उन्हें रसोई गैस के connection उप्लब्ज करवाने के कारे भी हुए हैं। याद करिए करोना कालखंड में फिरी में रासन और भरण पोशन भटता देने का कारे भी और फिरी में वैक्सिन देने का काम भी डबल इंजन की सरकार ने बिना भेदभाव के और गरीब तक पहुचाने का कारिकिया दुनिया की अंदर कहीं भी करोना प्रवंदन का ये उधारन प्रस्तुत नहीं हुआ आज सरकार अने कारिक्रम चला रही है और मुझे प्रसंता हो रही है जब मौरसी बालमीकी जी की पावन जहेंती के उससर पर हम संबाद बना रहे हैं प्रदेश सरकार ने तै किया है कि जितने भी सफाई करमचारी होंगे इन सफाई करमचारी यों को नियूंतम बेतन देने की गारंटी सरकार देगी मुख्य सचीव के नित्रुतों में हम लोगों ने कमेटी का गठन कर दिया है और हमने का समय से रिपोर्ट दो कोई उनका सोसन ने करने पाए इसके पुक्ता विवस्ता की जाए भायो बेनों आज आप सासन की योजनाओं को हर गरीब तक बिना भेदबाव के पहुंसते बेदेख सकते हैं हर दलीप हर बंचित योजनाओं का लाप पातावाद देख सकता है आज समाज के अंदर हम लोग देख सकते हैं कैसे योजनाओं का लाप प्रभावी ढंग से उन लोगों तक पहुंचाने के लिए सरकार के अस्तर पर के गए प्रियास आज उन तक देखने को मिलने हैं आपने इन चीजों को अन्भो क्या होगा 2017 के पहले प्रदेश के जिस तरीके से नजरंदाज किया जाता था आज देख रहे होंगे कि उन्हीं सभी गरीबों को बंचितों को अनसुची जाती और जंचाती से जुड़ेवे लोगों को उनका जिकार देने का कारे क्या जा रहा है कोई उनके सम्मान के साथ खिलवार न करने पाए इसके लिए सरकार के स्तर पर प्रियास किये गए हैं और सरकार के इसी प्रियास का परणाम है कि आजादी के बाद जो पिक्सित पड़े वे थे जिल लोगों तक सासन की उजनाए नहीं पहुंच पाई थी ऐसे बंटांग्या समाच से जुड़ेवे लोगों को राजस्तों गाल का दरज है कि बुक्सा है कि जितनी भी जंजातियां थी जिनको सासन की योजनाओं के साथ 70 वर्सों में नहीं जोड़ा गया था उन लोगों को योजनाओं के साथ जोड़ने का कारे किया गया उन्हें मानिता दी गई पहली बार गत पंचाय चुनाओं में उनको अपने प्रधान च वानिंजन की सरकार करके दिखाईती भी इए याद कर एक वर्स पहले ही कान्पुर दियात जन्पत में तब मैं यहां यह था कान्पूर में स्पीकर मौदेबी पचोरी जी भी मैठानी जी भी हमारे विदायक गण मौजूद थे और कानपूर दिहाद में वहाँ के मान्य सांसा सी बोले जी और वहाँ के मान्य विदायक गण मौजूद थे जब याक्रा से आ रहे 35 परिवारों के घर टॉली दुरगटना में उजड़ गए थे परिवार अनात हो गए थे उनके सामने जीवन का संकट खड़ा हो गया था और तब मैं स्वेम आया था मैंने कानपूर और कानपूर दिहाद दोनों जगे का दोरा किया था और भायो बेनो आद महरसी पालमी की जी के नाम पर वहाँ पर उनके लिए पूरी एक टाउंसी पसा भी गई है उनके लिए एक एक मकान दे दे गए है याद करिए इन गरीबों के लिए जिनका मकान नहो उसके लिए एक मकान मिल जाए सिर ढखने के लिए वही दुनिया है एक गरीब जिसक पास अपना सोचाले नहीं उसको सोचाले मिल जाए वही उसके लिए दुनिया है एक नौजवान जिसके पास रोचगार नहीं अगर उसके हाथ को कारे मिल जाए यही उसका सम्मान है यही उसके लिए दुनिया है एक बेटी जिसको सुरक्सा चाहिए उसको सुरक्सा की आपी मिल जाए यही उसके लिए दुनिया है और भाईयों बैनों एक बंचीत एक गरीद एक दलिक जो सम्मान जिसको प्राप्त नहीं हो रहा था अगर उसे सासन और समाज मिलकर के सम्मान के साथ आगे बढ़ने के लिए एक आउसर देता है तो उसके लिए दुनिया की सारी खुसयां उसको प्राप्त हो जाती ही दिखाई देती हैं और आज डबल इंजन की सरकार इसी को ध्यान में रखकर के अपने कारेकर्मों को आगे बढ़ाने का कारे कर रही है घो एक वरस पहले उजड़ गये थे वह और लोगों को आज प्रिसे अपने घर प्राप्त हो चुके हैं उन चेरों की मुस्कान को देखकर क्या अब अंदाजा लगा सकते हैं कि वे चेरे भी आज इस बात को मानते हैं कि रेखें हो सकता है आपदा की चपेट में किसी एक्सिडेंट की चपेट में उनके परिवार आ गए थे और सरकार वही जो संकट में वोड़ के लिए कि इस्तेमाल करती हो और इसके बाद भूल जाती हो पहले यही होता था सत्रह के पहले वोड़ बैंक के रूप में जाती के नाम पर अपने परिवार को बढ़ावा देने का कारे होता था समाज के समाजिक ताने बाने को चिन विन्न करने का प्रियास होता थ लेकिन आज समाजिक ताने बाने को चिन विन्न करने नहीं बलकि समाज की मुख्यदारा के साथ जोड़ करके प्रणान मंत्री मोदी जी के मंत्र सबका साथ और सबके विकास के भाव के साथ जोड़ने के लिए बारतिये जनता पार्टी एक समरस समाज के निर्मान की कारवाई को आगे बढ़ा रहा है भाईो बैनों आपके लिए इससे बड़ी प्रसंता का विस्से क्या हो सकता है कि एक यह निलगा बेड़ वर से पहले कि इसी कानपूर नगर में पुलिस कमिस्नर के रूप में से अशीय मौरुण जी अपनी सेवा दे रहे थे और आज कि वह कंणों से विधायक भी है और साथ साल तर्वदेश सरकार में समाज कल्यान विभाग के मंत्री भी है आप ने देखा आगा बदलते वे बारतिये जंता पार्टी कैसे एक-एक बैक्ति का हाथ पकड़ करके आगे बढ़ाने का कारे कर रहे हैं तेड़ वर से पहले रहा होंगे रावल बच्चा सोन करके पिता सिराम जन्भुमी आंदोलन के दोरां सहीद हो गए थे और उस समय ऐसा लगता था लोगे मानते परिवार अनात हो गया लेकिन भारतिये चंता पार्टी है किसी को अनात नहीं होने देती है उसके साथ खड़ी होती है पुरी करते हैं तो भाईयों बेनों फिर हाथ छोड़ते नहीं है उन्हें सम्मान के साथ आगे बढ़ाने का कार्य भी करते हैं आपने यहां पर इस बात को देखा होगा कि यहां पर हमारी एक मंत्री करोना काल खंड में असमय काल कल्वित हो गई थी आग उनकी सुपुत्री कि सिमापी सौपनिल वरुण जिलापंचादत धग्स के रूप में है और जिलापंचादत धग्स के रूप में नेत्रतों दे रही है ये हैं सब का साथ और सब के विकास का भाव हम अधूरे रास्ते में नहीं छोड़ते और यही कारण है कि जब प्रधान मंत्री मोदी जी को गुजरात के मुख्य मंत्री के बाद प्रधान मंत्री पत्काव सर प्रात्त हुआ उन्होंने एक ही बात कही थी हमारी सरकार बिना भेद भाव के सासन की योजनाओं का लाप समाच के हर तब के को देगी गरीब भी था गाओं भी था दलिद भी था बंचित भी था मैलाएं भी थी युवा भी थे उनके जंडे के तहट और सबसे पहला कारे क्या बावा साथ भीम्राव बेट करके प्रफी सम्मान व्यक्त करते वे पंच तीर्थों के विकास के लिए कारे योजना बनाना वायो वेनों पंच तीर्थ किस रूप में विक्सित हो रहे हैं आज यह आप सब के सामने हैं बावा साथ भीम्राव बेटकर से चुड़े वे आपने देखा होगा महु चाहां जन्व हुआ था मत्यप्रदेश में भब देश मारेक बावा साथ भीम्राव बेटकर का बना हुआ ़ग्राव जिल्ली में सदान करके बतीत किया था वहां पर भ्वासा भीम्राव बेटकर अब्द्यस मारप बहवा साथ भीम्राम बेटकर ने इंगोिंग्लेट बेचा करके अपने शिक्लाव अर्ग जांसे शिक्षाच्व कि वहां पर उसे भवन को खरीद्द करके पटेस्ताम उसकी सुभधा के साथ बावासाओं भीमरां थींग्लेंट में बिनाने का काम हुआ सभावसाब ने चहाँ दिक्साली थी नागपुर में समारख बेनाने का काम और चैत्य rebhoni मुंबई में भी या कार्य हुआ का बनाया गया यह दिल्ली में वावाट साथ भीम्राव बेट कर अंतरास्तिया केंद्र का निर्माण भी मोदी जी के नित्रत्तों में केंद्र की सरकार ने किया है और उसी तरज़ पर उत्तरब्रदेश में भी बावा साथ बिम्राम बेटकर क बब्यस्मारक बनाने काकार्य कारत्तार वर्देश सरकार कर रही है उनिप्णू संथिन इस अच्छिंक रभदेश सरकार के ओले ही तक सी Państwo मितने है और्ब्रम्देश सरकार ने संत्र अभिदास जी के ईवावं जनमस्तल शीर गोवर्दन में वारणासी में भी संत्र अभिदास जी की भब्य स्मारक बनाने के बड़े कारेक्रम को आगे बढ़ाया है आज महरसी बालमी की जी की पावन जयनती है लालापुर जहां पर महरसी बालमी की का की साधनास्तली के रूप में और उनकी जनमस्तली क लालापुर में आज अनेक कारेक्रम चल लाए हैं वहां के सुंद्री करण के एक व्यापक कार्योजना और चित्रपूर जन्पद में उस पहाड़ी पे चड़ने के लिए रोपवे के निर्मान के कारेक्रम को भी राज्यसरकार आगे बढ़ा रही है वायो बैनों जिससे ल उस तरकाल दर्सी रिशी के वो साधना के पूर्णे फलों को प्राप्त कर सके यह सभी कारेक्रम सरकार जहां आगे बढ़ाने का कारेकर रही है वही इन महापुर्सों के लिए सम्मान बेक्त करते वे आज हर सरकारी कारले में बाबा साथ भीमराम बेटकर का चित्र भी आप और बड़ा सब्सक्राइब भीमरां बेटकर के नाम पे कॉलेज का नाम था लेकिन समाजवादी पार्टी की सरकार यह नाम बदल दिया नाम बादलाई ने सिलापड़ को सपाई लोग गंड़े ले जाकर तोड़ दिये बाबा साथ भीमराम बेटकर का अपमान किये एक करब मोदी जी 26 नौंबर की दिजबो भारतिय सम्विधान दिवस के रुप में मनाने की घोशना करते हैं अवाबा सारव भीमराऊं बेटकर के दौरा दे गई सम्मिदान के प्रिती सरधा ब्यक्त करतेवे उन्हें भारत के सरवत सम्मान के साथ उनके प्रती कृतिक्ता ग्यापित करने के साथ साथ इसे तमाम प्रकार की डिवेट आगे बढ़ाई जाती है दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी है बाबा साथ भीमराम बेट करके नाम पर बनेवे समारक को हटाने का पाप भी करती है भाईो बैना इन चेरों को और इन चरित्रों को समझे यह लोग बोलेंगे कुछ और करेंगे कुछ लेकिन यहाँ पर तो यह डवलिंजन की सरकार जो बोलती है वो करके दिखाती है और यह करके दिखाने का कारे सासन की योजनाओं में सासन के द्वारा दी गई योजनाओं को आगे बढ़ाने में हर गरीब को बिना बेदबाओ के सासन की योजनाओं के साथ जोड़ने के लिए जो कारे किये गए हैं उसके पेरणाम सरूप आज हम सब के सामने वाद देखने को मिलना है डबल इंजन की सरकार इस दिसामें पूरी प्रबावी तरीके से आपके साथ खड़ी हो करके आपकी सुरक्सा के लिए आपके स्वाबलमन के लिए आपके संबान के लिए पूरी प्रतिवदता के साथ कारे कर रही है और उसी बात के लिए आस्वस्त करने के लिए आज ये मंच आपके पास आया है आपसे कहने के लिए आप चिंता मत करिये डवल इंजन की सरकार और भारती जंता पार्टी का एक एक कारिकरता आपके साथ खड़ा है वायो बेनो अनसूचित जाती महास्मेलन के माध्र गेंसे अनसूचित जाती मोर्चा से रामचंडर कनोज्या के नतरत्तों में जिस प्रभावी धंसे अपनी भूमिकाओ का निर्मान प्रदैस भर में करना प्रारंब किया है यह अद्बुत है बहुत स्रानी यह है और इसके लिए मैं उनका और उनकी पुरी टीम की सरहना करूंगा और भाईो बेनों मैं अब सब को अस्वास्ति करता हूँ जैसे कानपुर कभी देश का सबसे उबरतावा नगर था देश के अंदर तीन बड़े आर्थिक रूप से संपन्न महानगरों में कानपुर की गिंती होती थी पिछली सरकारों ने कानपुर की इस आर्थिक उन्नटी को पूरी तरह तहस्नास करने का काम किया कि आज मुझे बताते वी प्रसंता है जहां यहां पर पांसो क्रोड रुपे की प्रयोशनाओं का आज सिलान्यास और लोकारपन तो हो रहा है लेकिन साथ-साथ जो नई योजनाए कानपुर के लिए बन रही हैं मेट्रो कानपुर में भी प्रारंब हो आपने देखा होगा 2021 में प्रधानमंत्री जी के करकमलों से कानपुर में मेट्रो के प्रायटी सेक्टर का काम कम संपन करके मेट्रो का सबलता पुर्वक संचालन हो रहा है मेट्रो सीटी के रुप में आज कानपुर बन चुकी है विकास की प्रक्रिया के साथ तेजी के साथ उभर रही है लेकि कानपूर से लेकर के जहांसी तक इस पूरे छेत्र में 38,000 एकड़ भूमी में एक नुएडा की तर्ज में नए और जोगीक विकास के केंद्र को विक्सित करने की कारवाई को डवनिंजन की सरकार ने अपने हातों में लिया है बायों में नुएडा में 46 वर्स लगें तब 35,000 एकड़ लेंड में नुएडा का विकास हो पाया है कि यहां पर पहले ही वर्स में 38,000 एकड़ में यह पौद्योगीक विकास की नए कारिक्रम को हम लेकर की चलने हैं और मुझे विश्वास है कि यह कारिक्रम इसी तारितम्यता के साथ आधुनिक इन्था स्ट्रक्चर के ल मेट्रो के संचालन का हो या फिर डिफेंस कोरिडोर का हो नमामी गंगे में मा गंगा की अविरलता और निर्मलता के लिए के गए कारिक्रम हो या फिर यहां के पुराने और जोगिक स्वरूप को फिर से पनरस्ता पित करने का कारिक्रम यह कानपुर के साथ साथ पूरे कान कानपूर बुंदेलखन छेत्र की तस्वीर और तक्वीर को बदनने के लिए मील का पत्थर साबित होने जा रहे हैं और उसी दिस्याद में आपको अस्वस्त करने के लिए आया हूँ कि भायों बैनों डवल इंजन की सरकार कानपूर और बुंदेलखन को उसका दैबहों फिर इसे उपलब्द करवाने के लिए पूरी प्रतिवादता के साथ कारे कर रही है और आज इसी के लिए कि तीसरे नंबर पर देश के अंदर कानपूर और जोगिक नगरी के रूप में अड़्ध विवास्ता का एक केंद्र बिंदू था और फिर से कानपूर को वहीं हमें अस रूप आज यहां पर उपलब्द हो रही हैं और मुझे पुरा विस्वास है कि इन योजनाओं के माद्गम से लाखों नौजवानों को रोजगार की कारे करम के साथ हम जोडने इसकिल डेवलमेंट के साथ जोडने में हम सबल होंगे एक बार फिर से मारसी बालमी की की सामने देता हूं और विश्वास व्यक्त करता हो कि सरकार डवल्यन की सरकार पूरी इमांदारी के साथ पूरी प्रतिवदता के साथ बिना भेदभाव के सासन की योजनाओं को हर बंचित हर गरीब हर दलित हर